हे एवरीवन, मैं आज आपको हाइट से रिलेटेड बहुत ही अच्छी नॉलेज देने जा रही हूँ। अगर आप लोग परेशान हो कि किस तरीके से अपनी हाइट को इंक्रीज़ करना है आपको और आप नहीं कर पा रहे हो, आपने सारी टेक्निक्स कर ली हैं, सब कुछ वेस्ट हो रहा है, तो आप किस तरीके से हाइट को इंक्रीज़ करोगे वही मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताऊंगी। सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरी कोर्स रूटीन बुक नहीं ली है तो उसे ले और ज़रूर फॉलो करें। सिर्फ उसी को फॉलो करने से लोग अपनी लाइफ में रिलेशनशिप, जॉब, हेल्थ, वेल्थ सब कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हैं। वो खुद मैं यूज़ करती हूँ, इसीलिए मैं वो आप लोगों को दे रही हूँ रूटीन। तो आप लोग भी उसे लें और उसे फॉलो करें। आप जो है उसकी सक्सेस स्टोरी Instagram पे या फिर चैनल के कम्युनिटी टैब पे भी पढ़ सकते हैं और उसके लिए आपको मुझे मेल करना है बुक के लिए या फिर मुझे Instagram पे मैसेज करना है। तो अब मैं आपको बताना स्टार्ट करती हूँ कि किस तरीके से आपको अपनी हाइट को इंक्रीज़ करना है। सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बताऊं जो कि आपकी एक गलत फहमी है कि आप अपने आप को नापसंद करके अपने आप में किसी भी टाइप की कोई बुराई देख के अपने आप में परिवर्तन ला सकते हो, चेंज ला सकते हो, ऐसा कभी नहीं हो सकता। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लो आप अब जिस शहर में रह रहे हो, अगर आपको कहीं और शिफ्ट होना है क्योंकि आपको अपना वो शहर नहीं पसंद है, तो आप कभी भी एक अच्छे शहर में शिफ्ट नहीं हो सकते, नहीं जा सकते। ये पॉसिबल नहीं है। ये तभी पॉसिबल होगा जबकि आप अपने प्रेजेंट शहर को पसंद करो, क्योंकि वही आप वाइब्रेशन सेंड कर रहे हो यूनिवर्स में कि आपको अपना ये शहर नहीं पसंद है, तो आप कहीं भी जाओगे वहाँ पे ऐसी ही चीज़ें होंगी जो चीज़ें आपको नहीं पसंद है और आप कभी भी अपने पसंद की चीज़ों को नहीं पा पाओगे या फिर अपने पसंद की जगह पे नहीं जा पाओगे। I hope आपको ये बात समझ में आई हो। तो ये सेम चीज़ आपके हाइट पे भी लागू होती है या फिर आपके फेस पे या फिर किसी भी टाइप के बॉडी चेंजेस पे लागू होती है। अब जैसे कि आपको अपनी हाइट बिल्कुल भी नहीं पसंद है क्योंकि आपकी हाइट कम है और आप चाहते हो कि आपकी हाइट बढ़ जाए, तो इस तरीके से आप चाहे कितने भी law of attraction techniques use करो, हाइट मैनिफेस्ट नहीं कर सकते। इसीलिए हमेशा लेट गो वर्क करता है हाइट इंक्रीज करने में, क्योंकि जब आप लेट गो करते हो तो आप भूल जाते हो अपनी हाइट के बारे में और आप अपनी बुराई करना बंद कर देते हो कि मैं छोटा हूँ या फिर मेरी हाइट छोटी है, या उसके लिए आप बुरा फील करना जो है बंद कर देते हो। तो सबसे बड़ा जो सीक्रेट था वो तो आपको इसका समझ में आ गया कि आपको अगर अपनी हाइट को इंक्रीज करना है तो आपको अपने आप को पसंद करना होगा, यानी कि आपको अपनी हाइट को पसंद करना होगा। इसीलिए इसमें सेल्फ लव सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, अपनी तारीफ करना सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर मान लो कि आप कोई पार्टिकुलर हाइट मैनिफेस्ट कर रहे हो, मान लो आप पाँच फीट पाँच इंच के हो और आपको पाँच फीट दस इंच का होना है, तो इसके लिए अगर आप अफर्म भी करते हो तो आपके अंदर निगेटिविटी आएगी कि मुझे मेरी करंट हाइट नहीं पसंद है। चाहे आप कितना भी अफर्म करो, आप खुद की बुराई कर रहे हो, तो जब बुराई करोगे तो कभी पॉजिटिव चेंजेस नहीं आएंगे। तो आपको अपनी बुराई नहीं करनी है। अब क्वेश्चन ये आता है कि अपनी बुराई किए बिना आप किस तरीके से अपनी डिजायर्ड हाइट को मैनिफेस्ट करोगे। तो इसके लिए सबसे सिंपल एक Affirmation बनाओ कि I love X Y Z height. जैसे कि अब मान लो आप पाँच फीट पाँच इंच के हो और पाँच फीट पाँच दस इंच आपको हाइट चाहिए तो आप बस अफर्म करना स्टार्ट कर दो कि आपको पाँच फीट दस इंच हाइट पसंद है या आपको उससे प्यार है उस हाइट से। तो आप अपनी बुराई भी नहीं कर रहे और यहाँ पे यूनिवर्स को ये बता भी रहे कि ये चीज़ आपको पसंद है, हमेशा बस आपको जो पसंद है उसे ही यूनिवर्स को बताना है। तो इस तरीके से आप बताओ। तो Affirmation इसके लिए कैसे बनेगी कि I love पाँच फीट टेन इंच हाइट या फिर जो भी हाइट आपको चाहिए वो। और सिंपली आप जितना ज़्यादा हो सके सेल्फ लव पे फोकस करो, खुद की जितनी ज़्यादा तारीफ कर सको करो, खुद को सपोर्ट करो, हमेशा पॉजिटिविटी से खुद को घेरे रखो। अब क्वेश्चन ये आता है कि इस Affirmation को आपको कितने टाइम करना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि जब आप उस हाइट को बोल रहे हो तो उस हाइट के लिए आप कॉन्शियसली पूरे फोकस के साथ कम से कम 500 टाइम एक दिन में अफर्म करो। पूरे दिन में कभी भी करना है, एक साथ बैठ के आपको 500 बार नहीं बोलना है। पूरे दिन में मिरर के सामने कभी भी बोल सकते हो और आराम आराम से बोलना है। जल्दबाजी में बोल के बस उसको ख़त्म नहीं करना है। फील करते हुए आपको आराम से बोलना है। Affirmation के लिए अगर आप चाहते हो कि अच्छे से आपको पता हो कैसे यूज़ करना है, क्या करना है, तो उसकी मैंने एक वीडियो बनाई है, उसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगी, आप उस वीडियो को देखना। बहुत ही अमेजिंग वीडियो है वो और लाइफ के हर एरिया में किस तरीके से अफर्मेशंस वर्क करते हैं वो मैंने बताया है। तो एक बार आप उसे चेक ज़रूर करना ताकि आपको क्लियर हो कि अफर्मेशंस किस तरीके से करने हैं। और आप चाहो तो जो मैंने अभी Affirmation बताया उसको आप हर दिन 25 टाइम्स लिख भी सकते हो, क्योंकि बस आपको उसे अपने सबकॉन्शियस माइंड में फीड करना है और सिंपली वो मैनिफेस्ट हो जाएगी। बहुत से लोगों ने मुझसे हाइट के लिए कॉल पे बातें करी हैं और उनकी जो पुरानी सोच होती है वो भी उन्हें परेशान करती है। तो ये हो सकता है कि प्रॉब्लम आपके साथ भी आए कि आपके माइंड में कुछ ऐसे थॉट्स हों जिनकी वजह से आपका विश्वास कर पाना मुश्किल है। तो एक बार उन थॉट्स को आप चेंज करना और उसके बजाय पॉजिटिव को रिपीट करना, ज़्यादा नहीं, पूरे दिन में बस तीन बार। ये सारी चीज़ें करके आप अपने हाइट को आसानी से मैनिफेस्ट कर सकते हो। क्या करना है आपको एक बार मैं वापस से बता देती हूँ। Affirmation, सेल्फ लव एंड तीसरी चीज़ खुद को पॉजिटिव रखना है और साथ में आपको जो पुराने बिलीफ्स हैं उसको चेंज करने के लिए उन्हें बस तीन बार रिपीट करना है, जो कि पॉजिटिव अफर्मेशंस हैं। साथ में आप चाहो तो कोर्स बुक भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि वो आपकी एनर्जी को बहुत ज़्यादा हाई रखेगा। जिनके पास है उन्हें पता होगा कि उसको फॉलो करने से बहुत ज़्यादा फ़ायदे हो रहे हैं, तो आपको खुद वो पॉजिटिव रखेगा तो वो आपकी हाइट इंक्रीजिंग में भी हेल्प करेगा। और इस बीच एक और मेन प्रॉब्लम आ सकती है कि आपको लग सकता है कि ये पूरी नहीं हो सकती, मेरी इच्छा कैसे पूरी होगी, ये पॉसिबल नहीं है। तो वहाँ पे आपको रुकना नहीं है, उस थॉट को छोड़ देना है। वो थॉट बस एक रेजिस्टेंस है, आपको अच्छी चीज़ पाने से रोक रहा है, तो वहाँ पे उस चीज़ को जाने देना है। और जैसे ही आप उस रेजिस्टेंस को पार करते हो वैसे ही आपकी विश जो है मैनिफेस्ट होती है। एक बार कंप्लीटली आपने रेजिस्टेंस छोड़ा और अगले ही दिन आपकी विश मैनिफेस्ट होगी। इसीलिए Affirmation एक दिन में भी वर्क करते हैं और वन मंथ भी लग सकता है। तो ये कम्प्लीटली आपके ऊपर है कि किस तरीके से रेजिस्टेंस फ्री बनना है आपको, और जितने ज़्यादा रेजिस्टेंस आए उतने ज़्यादा उन्हें रिलीज करो, उन्हें जाने दो, उन पर विश्वास मत करो और फिर देखो कि कितनी आसानी से आपकी विश मैनिफेस्ट होगी। ये रेजिस्टेंस वाली प्रॉब्लम जो होती है हर किसी को आती है, मुझे भी आती है, आती थी, जो कि मैंने अब बिलीफ्स को जो है अपने चेंज किया और अब मेरे लिए ये करना बहुत ही आसान है। तो आपके लिए भी बहुत ही आसान हो जाएगा अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते हो। ये एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है जिसका प्रैक्टिकल सोल्यूशन मैंने बताया है। आप इसे फॉलो करके आसानी से अपनी हाइट को मैनिफेस्ट कर सकते हो। और जिन लोगों ने मैनिफेस्ट किया है, जिनको मैंने सजेस्ट किया है, वो अगर चाहें तो कमेंट सेक्शन में आके लिख सकते हैं और लोगों के विश्वास को बढ़ाने में उनकी मदद कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप लोगों की हेल्प करते हो उतना ही ज़्यादा यूनिवर्स आपकी हेल्प करता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप क्या करने का चुनाव करते हो। और कोर्स बुक को फॉलो करना बिल्कुल मत भूलें। खुश रहें, खुद से प्यार करें, अपने लाइफ को एंजॉय करें। आज के लिए मैं इस वीडियो को इतना ही रखूंगी। Thank you so much for watching. God bless you all and I love you all.